नमस्कार, nakshatra duniya चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के video में हम ये जानेंगे कि मंगल किस भाव में जातक को जल्दबाज बनाता है। इसके अलावा मंगल व्यक्ति को धनवान आखिर कैसे बनाता है, इस पर भी आज के video में विचार करेंगे। और मंगल की दृष्टि के फल समस्त भावों में किस प्रकार के हो सकते हैं, इसे भी समझने का प्रयास आज के video में किया गया है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। आइए शुरू करते हैं। मित्रों, video में मंगल ग्रह की दृष्टि का क्या फल होगा इस पर तो हम विचार करेंगे ही, परंतु इसके पहले मंगल के विषय में कुछ आधारभूत बातें समझ लेते हैं ताकि दृष्टि फलों को समझने में आसानी हो। देखिए, मंगल ग्रह किसी भी भाव में बैठा हुआ है, यदि वहां पर राशि का अंक एक लिखा हो या आठ लिखा हो तो समझ लीजिए कि मंगल स्व राशि का होकर बैठा हुआ है। क्योंकि देखिए, एक नंबर यानी मेष राशि, मेष राशि में मंगल स्वग्रही होता है। आठ नंबर यानी वृश्चिक राशि, तो वृश्चिक राशि में भी मंगल स्वगृही फल देता है। इसके अलावा किसी भी भाव में यदि मंगल बैठा है, वहां पर चार नंबर का राशि का अंक लिखा है तो समझ लीजिए कि मंगल ग्रह नीच राशि में बैठा हुआ है। और यदि किसी भाव में चार नंबर का राशि का अंक लिखा है, वहां पर मंगल की दृष्टि जा रही है तो समझ लीजिए कि मंगल की नीच दृष्टि वहां पर पड़ रही है, ठीक है। और यदि किसी भी भाव में दस नंबर का राशि का अंक लिखा है और वहां पर मंगल बैठा हुआ है तो समझ लीजिए कि मंगल अपनी उच्च राशि में बैठा हुआ है। अब समझ लेते हैं कि मंगल ग्रह किन चीज़ों का कारक है या सूचक है। देखिए, मंगल ग्रह व्यक्ति के अंदर साहस, पराक्रम, शारीरिक ऊर्जा, ताकत, वीरता, शौर्य, रक्त, भाइयों का कारक ग्रह माना गया है। भूमि का कारक ग्रह भी मंगल ग्रह को प्रमुख रूप से माना गया है। आइए विचार करते हैं कि मंगल ग्रह यदि अलग-अलग भावों पर दृष्टि डाले तो किस प्रकार का फल दे सकता है। मित्रों, मंगल एक अग्नि तत्व ग्रह है। जब कभी भी मंगल ग्रह लग्न भाव पर दृष्टि डालता है तो व्यक्ति का स्वभाव थोड़ा सा उग्र बना सकता है, व्यक्ति क्रोधी किस्म का हो सकता है, परंतु भूमि, भवन, वाहन से संबंधित सारे सुख व्यक्ति को जीवन काल में देखने को मिलते हैं। प्रॉपर्टी से संबंधित या भूमि से संबंधित क्षेत्रों में व्यक्ति को लाभ देखने को मिलता है। अब देखिए, मंगल के श्रेष्ठ फल इस बात पर निर्भर करेंगे कि मंगल की जो दृष्टि है वह मित्र दृष्टि पड़ रही है या शत्रु दृष्टि पड़ रही है, उच्च दृष्टि पड़ रही है या नीच दृष्टि पड़ रही है, इसको भी हमें देखना होगा, ठीक है। यदि मंगल कुंडली का कारक ग्रह बनकर लग्न भाव पर दृष्टि डालता है तो फिर ऐसी स्थिति में व्यक्ति को ये साहसी भी बनाता है, यानी व्यक्ति सशक्त निर्णय करने वाला होता है, अपने दम पर अपने भाग्य का व्यक्ति निर्माण करता है। मित्रों, आइए बात करते हैं यदि मंगल ग्रह धन भाव को पूर्ण दृष्टि से देखे तो किस प्रकार का फल दे सकता है। देखिए, मंगल ग्रह कुंडली के लाभ भाव में बैठकर, इसके अलावा कुंडली के सप्तम भाव में बैठकर कुंडली के धन भाव को देख सकता है। क्यों? क्योंकि मंगल के पास तीन दृष्टियां होती हैं, चतुर्थ दृष्टि, सप्तम दृष्टि और अष्टम दृष्टि। फिलहाल हम बात कर रहे हैं कि मान लीजिए मंगल सप्तम अष्टम भाव में बैठकर धन भाव को देख रहा है, तब किस प्रकार का फल देगा। हालांकि हम यहाँ पर अष्टम भाव के फल पर विचार नहीं करेंगे, केवल धन भाव पर किस प्रकार के असर डालेगा उसे समझेंगे। ठीक है, तो व्यक्ति परिश्रमी होगा लेकिन कुटुंबियों से पृथक रह सकता है। यानी कह सकते हैं कि क्योंकि देखिए मंगल ग्रह जिस भाव पर दृष्टि डालेगा उस भाव से संबंधित शुभ फलों में तो वृद्धि करेगा, लेकिन संबंधों को थोड़ा सा ये कमजोर करने का कार्य कर सकता है। तो कुटुंबियों का भाव भी कहलाता है कुंडली का दूसरा भाव, इसलिए कुटुंबियों से पृथकता हो सकती है, कह सकते हैं कि उनसे दूरी हो सकती है। मेहनत से धन कमाने वाला ऐसा व्यक्ति होता है, यानी परिश्रमी कहा जाता है। परंतु व्यक्ति की जो मनोदशा रहती है वो इस प्रकार की कुछ रहती है कि आप इसे ना तो अच्छा मान सकते हैं ज़्यादा, ना ही इसे बुरा मान सकते हैं। लेकिन आर्थिक स्थिति थोड़ी सी मध्यम रहती, ना तो अच्छी ना बुरी। आइए अब बात करते हैं यदि मंगल ग्रह कुंडली के तीसरे भाव पर दृष्टि डाले तो तीसरे भाव पर क्या दृष्टि प्रभाव होगा समझते हैं। देखिए मंगल ग्रह जब कुंडली के नवम भाव में बैठेगा तो वहां से अपनी सप्तम दृष्टि से तृतीय भाव को देख सकता है। हालांकि मंगल कुंडली के बारहवें भाव में बैठकर भी तृतीय भाव को देख सकता है और इसके इसके अलावा अष्टम भाव में बैठकर भी तृतीय भाव को देख सकता है। लेकिन फिलहाल हमारा मूल विषय है कि दृष्टिफल को समझना। तो तीसरे भाव पर जब दृष्टि जाएगी तो छोटे भाइयों से संबंधों में ये परेशानी क्रिएट कर सकता है। हालांकि व्यक्ति साहसी होगा, भाग्यवान होगा, पराक्रम के दम पर अपने भाग्य का निर्माण करने वाला ऐसे व्यक्ति कहा जाएगा, क्योंकि मंगल की दृष्टि जिस भी भाव में जाएगी उस भाव में ये साहस भर देता है। अब क्योंकि कुंडली का तीसरा भाव ही पराक्रम भाव के नाम से जाना जाता है, पराक्रम भाव पर जब पराक्रम के मुख्य ग्रह की दृष्टि पड़ेगी तो उस भाव में ये साहस भरपूर मात्रा में भर देता है, जिसके कारण व्यक्ति साहसी होगा और अपने भाग्य का निर्माण स्वयं करेगा, अपने जीवन काल में भूमि, भवन, वाहन सभी का सुख प्राप्त करता है। अगर कुंडली का कारक ग्रह बनकर मंगल ग्रह बैठा हो तो ज़्यादा शुभ रिजल्ट देखने को मिलेंगे। ध्यान रखें कि मंगल ग्रह की नीच दृष्टि नहीं होना चाहिए। मंगल की नीच दृष्टि पड़ेगी तो ऐसी स्थिति फिर उस भाव को कमजोर करने का प्रयास भी कर सकती है। आइए बात करते हैं यदि मंगल ग्रह कुंडली के चतुर्थ भाव पर दृष्टि डाले तो किस प्रकार का फल दे सकता है। देखिए माता पिता के साथ संबंधों में परेशानी हो सकती है। हालांकि भूमि से संबंधित, प्रॉपर्टी से संबंधित, जमीन जायदाद से संबंधित सुख व्यक्ति को अपने जीवन काल में देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। लेकिन शारीरिक दुख थोड़ा सा बना रह सकता है। हालांकि ये निर्भर करेगा कि किस मात्रा में। देखिए यहाँ पर हमें चतुर्थेश की स्थिति पर भी विचार करना होगा और चतुर्थ भाव पर किसी अन्य शुभ ग्रह की दृष्टि है या नहीं, इस पर भी हमें विचार करना होता है। आइए बात करते हैं यदि मंगल ग्रह कुंडली के पंचम भाव पर दृष्टि डाले तो किस प्रकार का फल दे सकता है। देखिए कुंडली का पंचम भाव व्यक्ति के विवेक का भाव, संतान का भाव कहलाता है। मंगल ग्रह की जब यहाँ पर दृष्टि पड़ती है तो व्यक्ति को ये विवेकी बनाता है, व्यक्ति की संतान साहसी होगी, पराक्रमी होगी, लेकिन व्यक्ति के यानी जातक के अपने संतान के साथ संबंधों में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, या कह सकते हैं कि प्रथम संतान में देरी हो सकती है। इस प्रकार की समस्याएं देखने को थोड़ी सी मिल सकती हैं। मित्रों आइए बात करते हैं यदि मंगल ग्रह कुंडली के छठवें भाव को देखे तो किस प्रकार का फल दे सकता है। देखिए कुंडली के छठवें भाव से हम रोग का, ऋण का, शत्रुओं का विचार यहाँ से करते हैं। कंपटीशन का विचार भी हम यहीं से करते हैं, मामा का और मौसी का विचार भी हम यही करते हैं। देखिए मंगल ग्रह की जब यहाँ पर दृष्टि पड़ेगी तो मामा को और मौसी को कष्ट हो सकता है, कह सकते हैं कि उनके साथ संबंधों में परेशानी आ सकती है। और हालांकि शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने वाला ऐसा व्यक्ति होगा, ठीक है, यश कीर्ति प्राप्त करेगा ऐसा व्यक्ति, क्योंकि मंगल इस भाव को विशेष रूप से एक्टिवेट करने का कार्य करेंगे, तो जिसके कारण संबंधों में थोड़ा सा परेशानी आती है हालांकि, लेकिन बाकी चीज़ों में व्यक्ति को राहत देखने को मिलती है, यानी रोग से, ऋण से, शत्रुओं से परेशान होने की यहाँ पर फिर आवश्यकता नहीं है। मित्रों आइए बात करते हैं, यदि मंगल ग्रह की कुंडली के सप्तम भाव पर दृष्टि पड़े तो किस प्रकार का फल दिखाई दे सकता है। देखिए, कुंडली का सप्तम भाव जीवन साथी का भाव कहा जाता है, यानी दाम्पत्य सुख का भाव कहा जाता है इसे। मंगल ग्रह की जब यहाँ पर दृष्टि पड़ती है तो इस भाव में परेशानी का वो कारण थोड़ा बन सकती है, ठीक है, साझेदारी के कार्यों में दिक्कतें आ सकती हैं। यानी कुल मिलाकर कहने का तात्पर्य है कि मंगल की दृष्टि कुंडली के सप्तम भाव पर ठीक नहीं मानी गई है। अब दूसरी परिस्थिति पर विचार करते हैं। मान लीजिए कि मंगल ग्रह यहाँ का स्वामी ग्रह बन रहा है, तब क्या? देखिए, तब की बात अलग होगी, ठीक है, यदि मंगल ग्रह अपने ही घर को देखेगा तो फिर यहाँ पर ज़्यादा परेशान वो नहीं करेगा। इसके अलावा मंगल ग्रह की दृष्टि मान लीजिए यहाँ पर पड़ ही रही है, तो हमें ये भी देखना होगा कि सप्तमेश कहाँ बैठा हुआ है। यदि सप्तमेश अपने ही घर में बैठा हुआ है, या फिर गुरु ग्रह यहाँ पर बैठे हुए हैं, या फिर शुक्र ग्रह यहाँ पर बैठे हुए हैं, तो फिर ज़्यादा दिक्कतें नहीं आती। क्यों? क्यों देखिए, शुक्र ग्रह कुंडली के सप्तम भाव का कारक ग्रह माना गया है। यदि लड़की की कुंडली की बात करें तो गुरु ग्रह यहाँ का फिर कारक माना गया है। आइए बात करते हैं, यदि मंगल ग्रह की कुंडली के अष्टम भाव पर दृष्टि पड़े तो किस प्रकार का फल दिखाई दे सकता है। देखिए, कुंडली के अष्टम भाव से हम आकस्मिक दुर्घटनाओं का विचार, आकस्मिक घटनाओं का विचार, आकस्मिक धन लाभ का विचार करते हैं, जीवन का विचार, मृत्यु का विचार कुंडली के अष्टम भाव से किया जाता है। पैतृक संपत्ति का विचार भी हम यहीं से करते हैं। जब मंगल ग्रह की दृष्टि अष्टम भाव पर पड़ेगी तो व्यक्ति अपने पिता के धन को व्यर्थ के कार्यों में खर्च भी कर सकता है, ठीक है। जल्दबाजी में निर्णय करने वाला ऐसे व्यक्ति होता है, यानी व्यक्ति को कहने का तात्पर्य जल्दबाज बनाता है, तो व्यक्ति को जल्दबाजी से यहाँ पर बचना चाहिए। मित्रों आइए विचार करते हैं, यदि मंगल की दृष्टि कुंडली के नवम भाव यानी भाग्य भाव पर पड़े तो किस प्रकार का फल दिखाई दे सकता है। देखिए, कुंडली का नवम भाव धर्म भाव है, भाग्य भाव है, यानी भाग्य का विचार, धर्म का विचार हम यहीं से करते हैं। मंगल की जब यहाँ पर दृष्टि पड़ेगी तो जातक धनवान होता है, परिश्रमी होता है, विवेकशील होता है, ठीक है। मंगल की मित्र दृष्टि यदि पड़ती है तो व्यक्ति अपने धर्म कर्म को बढ़ाने वाला होता है, पिता के कार्यों को बढ़ाने वाला ऐसा व्यक्ति होता है। परंतु मान लीजिए कि मंगल की नीच दृष्टि पड़ जाए, या फिर कह सकते हैं कि शत्रु राशि की दृष्टि पड़ जाए, तो व्यक्ति कह सकते हैं कि धर्म के विपरीत कार्य करने वाला भी यहाँ पर हो सकता है। मित्रों आइए विचार करते हैं, यदि मंगल ग्रह की दृष्टि दसम भाव पर पड़ती है तो किस प्रकार का फल दिखाई दे सकता है। देखिए, मंगल की जब दसम भाव पर दृष्टि पड़ेगी तो सरकारी क्षेत्रों में व्यक्ति लाभ प्राप्त करने वाला होता है, सुखी होता है, माता पिता के साथ संबंधों में थोड़ा सा परेशानी आ सकती है, कार्य क्षेत्र में सफल होता है ऐसा व्यक्ति, मेहनती होता है, मेहनत के दम पर समाज में अपना नाम और यश फैलाता है और लाभ का अर्जन करता है।
आइए अब बात करते हैं यदि मंगल ग्रह कुंडली के लाभ भाव को देखे तो किस प्रकार का फल दिखाई दे सकता है। देखिए, कुंडली के लाभ भाव पर दृष्टि जाने से व्यक्ति धनवान होता है, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। भाइयों से संबंधों में, बड़े भाई से विशेष रूप से संबंधों में यहाँ पर ये परेशानी थोड़ी आ सकती है। हालांकि मंगल की यहाँ पर मित्र दृष्टि पड़ रही है या स्वराशि की दृष्टि पड़ रही है तो इस भाव को फिर वो बलवान बनाने का कार्य ही करते हैं। हालांकि नीच दृष्टि या शत्रु दृष्टि पड़ने पर ही इस भाव को वो थोड़ा सा कमजोर कर सकते हैं। मित्रों आइए अब बात करते हैं यदि मंगल ग्रह कुंडली के ट्वेल्थ हाउस पर दृष्टि डाले तो किस प्रकार के फल दिखाई दे सकते हैं। देखिए, कुंडली के ट्वेल्थ हाउस की बात करें तो मुख्य रूप से हम खर्चों का विचार यहाँ से करते हैं। मंगल ग्रह की दृष्टि जब यहाँ पर जाएगी तो व्यक्ति के खर्चों में अधिकता रह सकती है, धन संचय में थोड़ी सी दिक्कतें आ सकती हैं। यदि अन्य शुभ ग्रह सपोर्ट ना कर रहे हों तो व्यक्ति बुरे मार्गों की तरफ भी जा सकता है। क्यों? क्योंकि देखिए, मंगल एक अग्नितत्वीय ग्रह है और उस भाव को विशेष रूप से एक्टिवेट करने का कार्य तो करता है। तो हमें ये देखना होगा कि अन्य शुभ ग्रह ट्वेल्थ हाउस में उपस्थित हैं या नहीं, या द्वादश कहाँ बैठा हुआ। यदि द्वादश शुभ स्थिति में अन्य शुभ ग्रह सपोर्ट कर रहे हों तब इस प्रकार की सामान्यतः दिक्कतें नहीं आती। मित्रों, यदि video अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।